बच्चों, अर्थशास्त्र के अंतर्गत अनुसंधान के संबंध में हमने देखा कि प्रत्येक अनुसंधान के लिए किसी न किसी चर का प्रयोग करते हुए हम उस पूरी अनुसंधान की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं। चर ये वही अज्ञात राशियाँ होती हैं जिनको हम आ, मान के आधार पर रखते हैं और बाद में हम उसकी कोई वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। हमने जब मीन मीडियन मोड देखा तो वहाँ पे भी हमने देखा कि हम कई प्रकार के चरों को एक्स वाई जेड इस तरह से प्रस्तुत करते थे। तो ये जो चर होते हैं वास्तव में आपस में उनका एक संबंध रहता है, चाहे हम उसे धनात्मक कहें या ऋणात्मक में। तो क्या इनका संबंध है, कितना संबंध है, धनात्मक है या ऋणात्मक है, इस पूरे प्रश्नों को जानने के लिए हम अब सहसंबंध का अध्ययन करेंगे। सहसंबंध में हम देखेंगे कि दो चरों के बीच किस किस तरह के संबंध पाए जाते हैं। अगर दो चरों में जो वेरिएशन है, जो बदलाव है, वो एक ही दिशा में होता है तो हम कहेंगे कि उन दोनों चरों में धनात्मक संबंध है। अगर इन दो चरों में जो बदलाव है, परिवर्तन है, वो विपरीत क्रम में होता है, यानी कि एक बढ़ता है तो दूसरा घटता है, तो हम कहेंगे कि इनमें ऋणात्मक सहसंबंध है। जैसे उदाहरण के तौर पर हमने देखा कि किसी बाजार में जब मांग बढ़ती है तो उस वस्तु की पूर्ति जो है वो घट जाती है। अब क्योंकि यहाँ पर मांग बढ़ने पर पूर्ति घट रही है, अगर एक वेरिएबल, एक चर मांग है और दूसरा पूर्ति, तो हम देखते हैं कि दोनों चरों में यहाँ पर विपरीत संबंध है, एक के बढ़ने पर दूसरे में कमी आ रही है। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि इन दोनों जो वेरिएबल्स हैं, इन दोनों के मध्य ऋणात्मक सहसंबंध है, लेकिन सहसंबंध तो है, कोई ना कोई रिलेशन तो वो बताएगा ही। दूसरी बात, अगर हम किसी वस्तु की कीमत और पूर्ति की करें तो हम कह सकते हैं, जैसा अभी तक हमने देखा तो हमने ये जाना है कि जब वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उस वस्तु की पूर्ति भी बढ़ जाती है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो दोनों वेरिएबल है वो एक ही दिशा में बढ़ रहे हैं, तो यहाँ हम कह सकते हैं कि कीमत और पूर्ति के बीच धनात्मक सहसंबंध है। तो कुल मिलाकर सहसंबंधों के अंतर्गत हमको ये देखना है कि इन दो वेरिएबल्स में दो या दो से अधिक भी वेरिएबल हो सकते हैं, उनमें कितना संबंध है, कितना सहसंबंध है, किस स्तर का सहसंबंध है। तो सहसंबंध की इस पूरी प्रक्रिया में किस तरह से हम दो चरों के बीच सहसंबंध ज्ञात करेंगे, क्या होगी इसके मेथड्स, इन सबको और अच्छे से जानेंगे। लेकिन इसके पहले हम आइए कुछ विद्वानों की परिभाषा देखते हैं। यहाँ हम कॉर्नर और किंग की परिभाषाओं का अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं इन्होंने सहसंबंध के विषय में क्या कहा है।
एल आर कॉर्नर के अनुसार यदि दो या अधिक राशियाँ सहानुभूति में इस प्रकार परिवर्तित होती हैं कि उनमें से एक में होने वाले परिवर्तन के फलस्वरूप दूसरी राशि में भी परिवर्तन होने की प्रवृत्ति पाई जाए तो ये राशियाँ सहसंबंधित कहलाती हैं। डब्ल्यू आई किंग के अनुसार दो श्रेणियों के बीच विद्यमान कारणात्मक संबंध को ही सहसंबंध कहते हैं। तो आपने देखा कि कॉर्नर और किंग दोनों ने ही ये माना है कि सहसंबंध वास्तव में दो चरों के बीच संबंधों की माप क्या है, कितना सहसंबंध है, इसको बताने की एक विधि है। अब अगर हम सहसंबंधों के अध्ययन के महत्व की बात करें कि क्यों किया जाना चाहिए, सहसंबंध की कैलकुलेशन क्यों की जानी चाहिए, दो वेरिएबल्स में कितना संबंध है ये निकालना क्यों जरूरी है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि इससे हमको चरों के मध्य जो संबंध है उसकी, उसका ज्ञान होता है। जैसे अगर हम मांग और पूर्ति के मध्य क्या संबंध है कैसे जानेंगे, कितना संबंध है, एक दूसरे के वेरिएशन का परिवर्तन का क्या उन पर प्रभाव पड़ रहा है, अगर हमको इस तरह की जानकारी चाहिए तो हमको सहसंबंध का सहारा लेना पड़ेगा। दूसरा यहाँ पर हम इसके महत्व को कह सकते हैं कि एक चर के मूल्य के आधार पर दूसरे चर के मूल्य का अनुमान लगाया जा सकता है। हमने देखा कि वेरिएशन का एक चर में जो वेरिएशन हो रहा है उसका दूसरे चर पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, तो इसके आधार पर हम भविष्य में किस तरह का इनमें वेरिएशन होगा और एक के वेरिएशन का दूसरे पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका हम अनुमान लगा पाएंगे। तीसरे इसके महत्व की बात हम करते हैं तो आर्थिक व्यवहारों को समझने के लिए भी ये लाभदायक है। आर्थिक व्यवहार के अंतर्गत अगर हम एक उदाहरण देखें तो हम बाजार की शक्तियों के बारे में भी बात कर सकते हैं। हमने बाजार की शक्तियों के बारे में देखा कि मांग और पूर्ति की जो शक्तियां होती है वो कहीं ना कहीं वस्तु के मूल्य निर्धारण को प्रभावित करती हैं। तो क्योंकि ये सारे इन वेरिएशन का जब हम आपस में एक CORRELATION, एक संबंध स्थापित करेंगे तभी हम वस्तु की कीमत को निर्धारित करने में सक्षम हो पाएंगे, जैसा कि अभी तक हमने ग्राफ और बहुत सारे टेबल के माध्यम से इसको समझा। तो कहीं ना कहीं बाजार के आर्थिक जगत में व्यापार, व्यवसाय, उद्योग सभी के व्यवहारों को समझने के लिए CORRELATION के कैलकुलेशन की जरूरत पड़ती है। वैसे ही यहाँ पर हम देख सकते हैं कि व्यवसाय के भविष्य को निश्चित करने, बिक्री भविष्य में कितनी होगी, जो परिस्थितियां निर्मित होंगी भविष्य में उनका विक्रय पर क्या प्रभाव पड़ेगा, या उत्पादन लागत भविष्य में चेंज अगर होगा तो कम होगा या ज़्यादा होगा। तो हम कुल मिलाकर कह सकते हैं कि भावी नियोजन या भावी योजनाओं को बनाने के पहले भी जो वर्तमान में हम परिस्थितियों में एक दूसरे में जो प्रभाव पड़ रहा है, वेरिएबल्स का एक दूसरे पर जो प्रभाव पड़ रहा है, उसका अध्ययन अगर हम कर लेते हैं तो भावी योजना योजनाओं का निर्माण करने में यहाँ पर सरलता होती है।
वैसे हम इसके एक महत्व की बात करें तो अनुसंधान में ये सहायक है। हमने पहले ही देखा कि जब हम अनुसंधान करते हैं तो वहाँ पे बहुत से वेरिएबल्स के बारे में जानते हैं, उसका, उसकी जो वैल्यू है वो हम देखते हैं, तो कहीं ना कहीं उन वैल्यूज़ के बीच में रिलेशन क्या है, CORRELATION क्या है, सहसंबंध क्या है, ये ज्ञात करने के लिए सहसंबंध की ज़रूरत हमको पड़ती है। अब ये तो रही महत्व की बात। अब अगर हम देखें कि प्रकार क्या है सहसंबंध के, जैसे हमने पहले ही जाना, संबंध होना चाहिए, चाहे वो धनात्मक हो या ऋणात्मक हो, पूर्ण हो या अपूर्ण हो। तो ओवरऑल अगर हम इसके पूरे प्रकार का अध्ययन करते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं कि तीन तरह के सहसंबंध पाए जाते हैं। पहला जो है धनात्मक और ऋणात्मक, या तो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। दूसरा जो है वो सरल हो सकता है, आंशिक या बहुगुणी सहसंबंध हो सकता है। तीसरा जो होगा वो होगा रेखीय या अरेखीय सहसंबंध। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वास्तव में धनात्मक और ऋणात्मक सहसंबंध क्या है। धनात्मक सहसंबंध, जैसे कि हमने पहले ही देखा कि वस्तु की कीमत और उसकी पूर्ति में कैसा धनात्मक संबंध होता है। जैसे किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उसकी पूर्ति भी बढ़ जाती है। तो यहाँ हम देखते हैं कि कीमत और पूर्ति एक साथ बढ़ रहे हैं, एक ही दिशा में बढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर जो संबंध पाया जाता है वो धनात्मक सहसंबंध पाया जाता है। दूसरा, अगर हम ऋणात्मक सहसंबंध की बात करें तो हम देखते हैं कि वस्तु की मांग और कीमत में कैसा रिलेशन रहता है। जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत बढ़ती जाती है उसकी मांग घटती जाती है, कम होती होने लगती है। तो हम देखते हैं कि कीमत और मांग में यहाँ पे विपरीत संबंध पाया जाता है, तो यहाँ हम कहते हैं कि ऋणात्मक सहसंबंध है। तो धनात्मक और ऋणात्मक सहसंबंध के बाद जो दूसरा जो मेथड है हमारा वो है सरल, आंशिक और बहुगुणी सहसंबंध। तो अगर हम सरल सहसंबंध की बात करें तो यहाँ हम देखते हैं कि दो चर मूल्यों में आपसी संबंध ऐसा होना चाहिए जबकि जिनमें से आधार श्रेणी के चर मूल्य स्वतंत्र होते हैं और संबद्ध श्रेणी के जो चर मूल्य है वो आश्रित रहते हैं। यानी यहाँ पर अनुसंधान की प्रक्रिया में जो हमने स्वतंत्र और आश्रित चरों के बारे में पढ़ा था उनमें जब CORRELATION बताया जाता है तो वो उस विधि को, वो जो दूसरा जो प्रकार होता है उसको हम कहते हैं यहाँ पर कि आंशिक सहसंबंध है। तीसरे सहसंबंध की अगर हम बात करें तो बहुगुणी सहसंबंध। बहुगुणी सहसंबंध जैसे कि हम देखते हैं कि जरूरी नहीं कि केवल दो वेरिएशन, दो चरों के बीच ही हम सहसंबंध को बताएं, दो से अधिक चरों के बीच भी हम सहसंबंध को बता सकते हैं। जैसे आगे आने वाले प्रश्नों में हम देखेंगे कि किस तरह कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जब हमको दो से अधिक जो वेरिएबल होते हैं उनके बीच हमको सहसंबंध की कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो ये जो दो से अधिक जब वेरिएबल्स की हम कैलकुलेशन यहाँ पे करते हैं, उनमें आपस में संबद्धता हम निकालते हैं तो वो बहुगुणी सहसंबंध होते हैं।
अब अगर हम बात करें तीसरे यानी कि रेखीय या अरेखीय सहसंबंध की, तो आइए देखते हैं कि रेखीय सहसंबंध क्या होता है। रेखीय सहसंबंध में क्या होता है कि जब दो चर मूल्यों में परिवर्तन का जो अनुपात होता है वो स्थिर रहता है, यानी कि जिस अनुपात में एक चर मूल्य में परिवर्तन हो रहा है उसी अनुपात में दूसरे चर मूल्य में भी परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर जब हम इसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इसका करेंगे तो एक सीधी सरल रेखा दिखाई देती है। तो जब समान अनुपात में परिवर्तन होता है, जैसे हम कह सकते हैं कि वस्तु की कीमत में 10% की वृद्धि हुई तो उसकी मांग में 10% की कमी आ गई, लेकिन अनुपात हालांकि विपरीत है लेकिन अनुपात जो है वो दोनों का समान है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो सहसंबंध है वो रेखीय सहसंबंध है। अब अगर हम अरेखीय सहसंबंध की बात करें तो यहाँ पर अरेखीय सहसंबंध में जो दो चरों के बीच रिलेशन होता है उसमें जो परिवर्तन होता है वो समान अनुपात में नहीं होता। जैसे हम कह सकते हैं कि हमने उत्पादकता को बढ़ाने के लिए उर्वरक जो यूज़ हम कर रहे थे उसका उसकी जो मात्रा थी वो हमने वृद्धि कर दी, लेकिन जिस मात्रा में हमने उर्वरक की वृद्धि की उस मात्रा में गेहूं का उत्पादन नहीं बढ़ा, कम हुआ, आ, कम बढ़ा, कम स्पीड में बढ़ा है, कम अनुपात में बढ़ा हम कह सकते हैं। तो ऐसी दशा जब बनती है तो वहाँ हम कहेंगे अरेखीय सहसंबंध है। तो ये तो थे सहसंबंध के प्रकार। अब हम देखेंगे कि वास्तव में दो चरों के बीच पारस्परिक सहसंबंध जो है उनकी माप कैसे की जाए। तो माप करने के लिए हमको एक तो यहाँ पे हमको संख्यात्मक माप करना है। जब हम बिंदु रेखीय प्रदर्शन के आधार पर करते हैं तो वो कहीं ना कहीं अनुमानित रहता है, लेकिन अगर हमको यहाँ पर संख्यात्मक माप की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो सहसंबंध होते हैं वो माइनस वन और प्लस वन के बीच पाए जाते हैं। किस तरह से हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे और कैसे ये माइनस और प्लस वन के बीच आएंगे, आगे इसकी हम पूरी प्रक्रिया को समझेंगे। फिलहाल यहाँ पर हम देखते हैं कि कितने प्रकार के सहसंबंध यहाँ पाए जाएंगे। तो सबसे पहला प्रकार जो होगा वो होगा पूर्ण सहसंबंध। पूर्ण सहसंबंध क्या है कि जब दो चरों के समान अनुपात में परिवर्तन हो, दो चरों में जब समान अनुपात में परिवर्तन होता है, जैसे कि अभी हमने रेखीय प्रदर्शन के बारे में जाना कि एक ही अनुपात में जब दो चरों में परिवर्तन हो जाए तो वो पूर्ण सहसंबंध कहलाते हैं। और जब विपरीत दिशा में परिवर्तन हो जाए, जैसे कि हमने बहुत सारे एग्जाम्पल देख लिए, जब विपरीत दिशा में परिवर्तन हो जाए, एक के बढ़ने पर दूसरा घट जाए, तो वहां पर हम कह सकते हैं कि पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध है। तो यहाँ पर हमने देखा पूर्ण धनात्मक सहसंबंध, जब एक ही दिशा में पूरा का पूरा परिवर्तन एक ही अनुपात में हो, और जब विपरीत दिशा में पूरा का पूरा परिवर्तन विपरीत अनुपात में हो, तो यहाँ पर हम धनात्मक पूर्ण सहसंबंध और ऋणात्मक पूर्ण सहसंबंध कहते हैं। धनात्मक पूर्ण सहसंबंध जो होता है उसका जो गुणांक होता है वो प्लस वन होता है, और ऋणात्मक सहसंबंध के गुणांक को हम माइनस वन से प्रस्तुत करते हैं, लेकिन वहां तक ये पाया जाता है।
अब इसके बाद अगर हम सीमित सहसंबंध की बात करें तो सीमित सहसंबंध जो होता है वो कई स्तरों पर बटा रहता है। सीमित सहसंबंध में हम यहाँ पर उच्च स्तर, मध्यम स्तर और निम्न स्तर का सहसंबंध देखते हैं। तो किस तरह से हम इसको अन-, अनुमान हम लगाएंगे कि जो दो वेरिएशन के बीच हमने सहसंबंध कैलकुलेट किया है वो कैसा है, पूर्ण है, सीमित है, और अगर सीमित है तो किस स्तर का है, मध्यम है, निम्न है या उच्च स्तर का है, और या फिर हो सकता है कि कोई संबंध ना पाया जाए, यानी कि शून्य सहसंबंध पाया जाए। तो कैसे हम पता लगाएंगे कि किस स्तर का सहसंबंध है, इसको हम पूरे टेबल, एक टेबल के द्वारा हम बहुत अच्छे से समझते हैं। आइए देखते हैं टेबल।
सहसंबंध परिणाम को देखने के लिए कोरिल-, कार्ल पियर्सन CORRELATION का टेबल, कार्ल पियर्सन CORRELATION के टेबल के अनुसार सहसंबंध के परिणाम का प्रकार, यदि पूर्ण सहसंबंध है तो धनात्मक सहसंबंध का गुणांक धन एक और ऋणात्मक सहसंबंध का गुणांक ऋण एक होगा। दूसरी स्थिति में सीमित सहसंबंध तीन स्तर पर पाया जाएगा। यदि सीमित सहसंबंध उच्च स्तर का है तो धनात्मक सहसंबंध गुणांक प्लस पॉइंट सेवन फाइव से अधिक और प्लस वन से कम होगा। यदि उच्च स्तर का ऋणात्मक सहसंबंध गुणांक है तो यह माइनस पॉइंट सेवन फाइव से अधिक और माइनस वन से कम होगा। यदि मध्यम स्तर का धनात्मक सहसंबंध गुणांक है तो ये प्लस पॉइंट टू फाइव से अधिक और पॉइंट सेवन फाइव से कम होगा। यदि ऋणात्मक सहसंबंध गुणांक मध्यम स्तर का है तो ये माइनस पॉइंट टू फाइव से अधिक और माइनस पॉइंट सेवन फाइव से कम होगा। यदि धनात्मक सहसंबंध गुणांक निम्न स्तर का है तो यह प्लस पॉइंट जीरो जीरो से अधिक और प्लस पॉइंट टू फाइव से कम होगा। यदि ऋणात्मक सहसंबंध का गुणांक निम्न स्तर का है तो यह माइनस पॉइंट जीरो जीरो से अधिक और पॉइंट टू फाइव से कम होगा। तीसरी स्थिति में अगर सहसंबंध अनुपस्थित है तो धनात्मक सहसंबंध का गुणांक शून्य और ऋणात्मक सहसंबंध का गुणांक भी शून्य होगा।
तो हमने देखा कि टेबल के माध्यम से हम बहुत आसानी से जब हम कैलकुलेशन कर लेंगे और जो हमारा आंसर, आर इक्वल टू जो हमको CORRELATION को जो आंसर मिलेगा उसको हम टेबल से कंपेयर करेंगे और उसके आधार पे हम बता सकते हैं कि हमने जो CORRELATION कैलकुलेट किया वो कैसा है, पूर्ण धनात्मक है, पूर्ण ऋणात्मक है, अगर सीमित है तो उच्च स्तर का है, निम्न स्तर का है, मध्यम स्तर का है या फिर शून्य है।
तो आइए अब देखते हैं कि जब हम सहसंबंध की कैलकुलेशन करेंगे, CORRELATION कैलकुलेट करेंगे, तो हम किन-किन मेथड्स का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर सहसंबंध के लिए, सहसंबंध को मापने के लिए हम दो तरह की रीतियों का प्रयोग करेंगे। पहली रीति ग्राफिकल होगी पूरी, यहाँ पे सिर्फ हम ग्राफ का निर्माण करेंगे, क्योंकि हमने पहले भी इसके बारे में जाना कि जब हम ग्राफिकल मेथड से कैलकुलेशन करेंगे CORRELATION की, तो अनुमान के आधार पर हम एक ग्राफ का निर्माण करेंगे। तो इसके अंतर्गत हम विक्षेप चित्र और बिंदु रेखीय विधि का प्रयोग करेंगे। दूसरा, जब हम गणितीय रीति का प्रयोग करेंगे तो वहां पर हम कौन-कौन से मेथड्स का प्रयोग करेंगे। कार्ल पियर्सन CORRELATION का जो मेथड है कार्ल पियर्सन द्वारा प्रतिपादित, उसके द्वारा भी हम CORRELATION कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरा, हम स्पीयरमैन अंतरकोटि सहसंबंध यानी कि स्पीयरमैन द्वारा प्रतिपादित CORRELATION के फॉर्मूले के द्वारा हम CORRELATION फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद हम संगामी विचरण विधि द्वारा भी हम CORRELATION फाइंड आउट कर सकते हैं और न्यूनतम वर्ग रीति से भी हम CORRELATION निकाल सकते हैं। तो ये चार मेथड्स का प्रयोग हम तब करेंगे जब हम गणितीय विधि से CORRELATION ज्ञात करना होगा हमें। तो, तो सबसे पहले अगर हम बात करें बिंदु रेखीय विधि की, तो इसमें विक्षेप चित्र सबसे पहले आता है। क्या है विक्षेप चित्र जानते हैं, जब दो चरों के संबंधों की दिशा और मात्रा का हमको एक अनुमानित चित्र बनाना हो तो वहां पर हम विक्षेप चित्र का प्रयोग करते हैं। और विक्षेप चित्र का अध्ययन करने के लिए हम कुछ जो मेथड्स यहाँ पर यूज करेंगे, कुछ जो टाइप्स हमको जो देखने को मिलेंगे वो होंगे, वो क्या-क्या होंगे। यहाँ हम देखते हैं कि जब हम ग्राफ का निर्माण करते हैं और जो अंकित बिंदु अगर बाएं से बाएं ओर का जो निचला कोना है, जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं कि बाएं ओर का जो निचला कोना है जीरो जहां पर हम अंकित करते हैं, जैसे दो एक्सेस हमने लिए हैं ओ एक्स और ओ वाई, तो ये जो ओ वाला जो कॉर्नर है, अगर यहाँ से ये बिंदु स्टार्ट होकर दाईं ओर के ऊपर वाले कोने तक जाता है और इन बिंदुओं के आधार पर एक सरल रेखा अगर हम बनाते हैं तो ये जो स्थिति है ग्राफ की, ये पूर्ण धनात्मक सहसंबंध को दर्शाती है। ये इसकी जो है वो पहली प्रक्रिया है। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं कि जब मान लीजिए यहाँ पर हमने ओ एक्स और ओ वाई दो अक्ष लिए और यहाँ पर जो अंकित बिंदु है वो बाईं ओर, इस तरह से बाईं ओर से ये नीचे की ओर, बाईं ओर का जो कॉर्नर है, कोना है, वहां से दाईं ओर के ये लास्ट कॉर्नर तक आता है। तो क्योंकि बाएं से दाएं नीचे की ओर आ रहा है तो इस तरह से ग्राफ बनेगा। ये जो स्थिति बनेगी, ये यहाँ पर जो सहसंबंध होगा उसे हम यहाँ पर कहेंगे कि ये पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध है।
ये दूसरा हुआ। तीसरा, जब हम कहें, देखते हैं कि जब हम इस तरह का एक ग्राफ बनाते हैं, जैसे हमने एक ओ एक्स अक्ष ले लिया और एक ओ वाई, इस तरह से हम लेते हैं जब हम बिंदु रेखीय प्रदर्शन करते हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो बिंदु है वो बाईं से दाईं ओर ऊपर की ओर जाते हैं। जब हम ग्राफ बनाते हैं तो ये बिंदु बाएं से दाएं ऊपर की ओर जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है, कॉर्नर से जाना जरूरी नहीं है। जैसे अब तक हमने मेथड्स में देखा कि कॉर्नर से जा रहे हैं, कॉर्नर से जाना जरूरी नहीं है, वो कॉर्नर से हट गए हैं, फिर भी वो कुछ यहाँ से यहाँ से यहाँ से, जैसे आप देख रहे हैं थोड़े से आगे बढ़ के, लेकिन अभी भी वो बाएं से दाएं ऊपर की ओर जा रहे हैं। यहाँ ये भी जरूरी नहीं कि वो दाएं लास्ट कॉर्नर तक जाएं, लेकिन इनका जो गमन है वो बाएं से दाएं ओर है। तो यहाँ पर जो CORRELATION हमको मिलेगा उसमें हम ये कह सकते हैं कि धनात्मक सहसंबंध है। तो पूर्ण सहसं-, पूर्ण धनात्मक सहसंबंध जो हमने पहले देखा और धनात्मक सहसंबंध, दोनों में अंतर समझेंगे। अब इसके बाद अगर हम देखते हैं कि जो बिंदु जब हम अंकित यहाँ पर कर रहे हैं तो वो बिंदु जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास ए, एक ओ एक्स अक्ष है और एक ओ वाई अक्ष है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो बिंदु हमको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए मिलते हैं, बाईं ओर का जो कॉर्नर है, कोना है, वहां से दाईं ओर के ये लास्ट कॉर्नर तक आता है। यहाँ पर अंतर ये है, ध्यान रखने योग्य बात ये है कि वो कॉर्नर से नहीं आ रहे हैं, जैसे इसके पहले हमने देखा कॉर्नर से ना आए, उसके नीचे कहीं से आए दाईं साइड से, और बाएं ओर भी जरूरी नहीं कि वो कॉर्नर को टच करें, लेकिन फिर भी वो नीचे की ओर गिरते हुए अगर दिख रहे हैं तो यहाँ पर हम ऋणात्मक सहसंबंध मानेंगे। यहाँ हमको पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध और ऋणात्मक सहसंबंध को बहुत अच्छे से समझ लेना जरूरी है। अब पांचवी जो इसकी स्थिति होती है, इस स्थिति में मान लीजिए ओ एक्स अक्ष पर और ओ वाई अक्ष पर जो वैल्यूज हमने ली है उनके आधार पर जब हम बिंदुओं को अंकित करते हैं तो वो कुछ इस तरह से, कई बार हम देखते हैं कि जब हम ग्राफ बनाते हैं तो हमारे जो बिंदु होते हैं वो कुछ इस तरह से अव्यवस्थित से प्रदर्शित हो जाते हैं। तो ऐसे जो बिखरे हुए बिंदु हमको मिलते हैं, जो समझ नहीं आता है कि बाएं से दाएं जा रहे हैं कि दाएं से बाएं जा रहे हैं कि किस कॉर्नर से किस कॉर्नर की ओर जा रहे हैं, समझ ही नहीं आता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि बिखरे हुए वैल्यूज हैं, बिखरे हुए मूल्य हैं। अगर ऐसी स्थिति किसी दशा में प्राप्त होती है तो हम वहां पर कहेंगे कि किसी प्रकार का सहसंबंध नहीं है या शून्य सहसंबंध है। तो ये तो थी विक्षेप चित्र की बहुत सारी स्थितियां। आइए इसमें से एक, एक स्थिति को हम एक उदाहरण के तौर पर जानते हैं।
विक्षेप चित्र की रचना के लिए यहाँ पर हम x और y श्रेणी के सहसंबंधों को देखते हैं। इसके आधार पर विक्षेप चित्र बनाने के लिए हम इस टेबल के आधार पर OX अक्ष पर x चर और OY अक्ष पर y चरों को अंकित करेंगे। यहाँ हम देखते हैं कि x जब x की वैल्यू जब दो थी तो वहाँ पर y की वैल्यू चार थी। इन्हें बिंदुवार अंकित करते जाएँगे। जब x की वैल्यू तीन थी तो y की वैल्यू पाँच थी। जब x की वैल्यू चार थी तो y की वैल्यू छह थी। जब x की वैल्यू पाँच थी तो y की वैल्यू सात थी। और जब x की वैल्यू छह हुई तो y की वैल्यू आठ हो गई। जब x की वैल्यू सात थी तो y की वैल्यू नौ और जब x की वैल्यू आठ है तो y की वैल्यू दस है। इन बिंदुओं को अगर हम मिलाते हैं तो हम देखते हैं कि बाएँ से दाएँ ऊपर उठता हुआ एक वक्र जो है वो हमें प्राप्त होता है, जो ये बताता है कि x और y चरों के बीच पूर्ण धनात्मक सहसंबंध है।
तो आपने देखा कि किस तरह से एक विक्षेप चित्र का हमने निर्माण किया। इसी तरह से हम बहुत सारे विक्षेप चित्रों का निर्माण करेंगे। अब डिपेंड करता है कि वो किस तरह की परिस्थिति प्राप्त होगी, किस तरह का प्रश्न आपको दिया गया है, इस पे डिपेंड करता है कि हमको पूर्ण धनात्मक सहसंबंध, पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध, धनात्मक सहसंबंध, ऋणात्मक सहसंबंध और शून्य सहसंबंध, इन पाँचों में से कौन सी स्थिति प्राप्त होती है ये डिपेंड करता है आपके ग्राफ की जो स्थिति है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जब बिंदु रेखीय विधि के द्वारा जब हम ग्राफ को रिप्रेजेंट करते हैं तो बिंदु रेखीय विधि क्योंकि बहुत एक सरल विधि है, जब हम यहाँ पर ओ एक्स अक्ष और ओ वाई अक्ष के विभिन्न बिंदुओं को आपस में मिलाते जाते हैं तो एक सरल रेखा जो हमको प्राप्त होती है वो बिंदु रेखीय विधि को दर्शाती है। यहाँ पर क्योंकि हमने पहले भी देखा कि हम सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसी स्थिति बन रही है, ऐसा वेरिएशन है कि दोनों एक साथ आगे चल रहे हैं, या ऐसा वेरिएशन है कि अपोजिट साइड चल रहे हैं, विपरीत स्थितियाँ बन रही है, इस तरह का हम अनुमान लगाते हैं। सिर्फ किसी प्रकार का कोई गणितीय जो अध्ययन होता है वो यहाँ पर हम नहीं कर पाते। अब यहाँ पर हम सिर्फ इतना कह सकते हैं कि ये जो बिंदु रेखीय प्रदर्शन है, यहाँ पर अगर ऐसी स्थिति बनी कि जो दोनों रेखाएँ हैं वो दोनों चर की जो रेखाएँ हैं वो एक साथ अगर आगे बढ़ती हैं तो धनात्मक संबंध है, और या फिर विपरीत दिशा में आगे बढ़ती है, जैसे एक बढ़ रहा है और एक घट रहा है, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ऋणात्मक सहसंबंध है। कैसे हम इसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं, आइए एक उदाहरण के द्वारा देखते हैं।
बिंदु रेखीय विधि द्वारा सहसंबंध प्रदर्शित करने के लिए इस टेबल के आधार पर जब हम ग्राफ का निर्माण करेंगे तो यहाँ पर हम रेखा ओ एक्स को क्रम संख्या मानेंगे और रेखा ओ वाई पर हम आयु को दर्शाएँगे।
सबसे पहले जब हम इस तालिका के आधार पर पति की आयु को रेखा चित्र द्वारा अंकित करेंगे तो हम देखते हैं कि पहले क्रम में पति की आयु पहले 18, फिर 19, फिर 20, फिर 25, फिर 27, फिर 30, फिर 31 और फिर 35 है। इन बिंदुओं को जब हम जोड़ते हैं तो हमें कुछ इस तरह का ये वक्र हमें प्राप्त होता है। दूसरा, जब हम पत्नी की आयु को यहाँ पर प्रदर्शित करते हैं तो हम देखते हैं कि पहले क्रम में जो पत्नी की आयु है वो है 16, फिर 17, फिर 19, फिर 23, 24, फिर से 24 और फिर 30 और फिर 30। इन बिंदुओं को जब हम मिलाते हैं तो देखते हैं कि हमें दोनों ही दशाओं में पति और पत्नी की आयु में बाएं से दाएं ऊपर की ओर जाता हुआ एक वक्र दिखाई देता है। यहाँ हम देख रहे हैं कि ये दोनों ही रेखाएं एक ही दिशा में साथ-साथ आगे बढ़ रही हैं और अगर ये रेखाएं इस तरह से साथ-साथ आगे बढ़ने की प्रवृत्ति रखती हैं तो ये प्रवृत्ति धनात्मक सहसंबंध का संकेत है। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों रेखाओं के बीच विचलन भी कम है, तो जितना कम विचलन पाया जाएगा हम ये मानेंगे कि उतना ही अधिक सहसंबंध इन दोनों में, यानी कि पति और पत्नी की आयु में उतना ही अधिक सह, धनात्मक सहसंबंध है।